जिमी शेरगिल की अगली फिल्म आजम, 19 मई को होगी रिलीज, टीजर आउट जिमी शेरगिल इन दिनों अपनी फिल्म आजम को लेकर सुर्कियां बटोर रहे हैं, जो 19 मई को रिलीज होगी मोशन पोस्टर रिलीज के बाद अब निर्माताउने सोमवार को आजम का टीजर जारी कर दिया है, जिसमें जिमी जबर्दस्ट एक्षन करते नजर आ रहे हैं आजम, माफिया डौन के उत्तराधिकारी पर बुनी गई है, जिसका नाम आजम है फिल्म की कहानी सत्ता, विश्वासघात और साजिश पर आधारित होगी इसमें जिमी के अलावा अभिम्यू सिंग और इंद्रनीव सेंग गुपता भी एहम भूमिका में नजर आएंगे आजम का निर्देशन श्रवन तिवारी ने किया है, जबकि यह टीबी पटेल द्वारा निर्मित है फिल्म की कहानी भी श्रवन ने लिखी है बता दे फिल्म आजम की अधिकतर शूटी मुंबई में कई जगहों पर की गई है पंद्रा सेकंड के टीजर में गोलियों की आवाज के बीच जिमी का डायलोग सुनने को मिलता है हमारा धंधा बैलेस पर चलता है, जिसका बैलेस दिया, वो आदमी गया टीजर में जिमी का दमदार अंदाज देखने को मिल रहा है फिल्म क्राइम थरिलर है और यह एक गैंस्टर के डौन बनने की कहानी कहती है क्राइम थरिलर आजम